नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में एग्जाम एनालिसिस करेंगे RRB NTPC 2020 एग्जाम का। तो 21 जनवरी 2021 को जो पहली शिफ्ट रही है RRB NTPC की, उसमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे सभी 100% रियल क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है which of the following Indian state border is not shared by Nepal. तो हमारी इंडिया की कौन सी स्टेट है जिसका बॉर्डर नहीं लगता है नेपाल कंट्री के साथ? तो हमारा आंसर हो जाएगा झारखंड। तो झारखंड जो स्टेट है इसके साथ बॉर्डर शेयर नहीं होता है नेपाल कंट्री का। बाकी जो आपको तीनों ऑप्शन दिए गए थे उन तीनों स्टेट से शेयर होता है। बिहार से भी शेयर होता है, उत्तर प्रदेश से भी होता है और वेस्ट बंगाल से भी होता है। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था Jharkhand. Total official languages of India according to eighth schedule. तो एट्थ शेड्यूल जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके मुताबिक भारत की कितनी ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा 22। टोटल 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं हिंदुस्तान की एट्थ शेड्यूल के मुताबिक। टोटल जो है, टोटल 12 शेड्यूल्स होते हैं और जितने भी शेड्यूल हैं सब आपको पता होने चाहिए किस चीज़ से रिलेटेड होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, grey revolution is related to the production of. तो ग्रे रिवोल्यूशन जो होता है किस चीज़ की प्रोडक्शन से रिलेटेड होता है? टोटल 10 से 15 रिवोल्यूशंस हैं जो कि एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहते हैं, उनको आप अच्छी तरीके से तैयार कर लें, उनके ऊपर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। काफ़ी सारे रिवोल्यूशंस हैं जिनके ऊपर पहले एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो ग्रे रिवोल्यूशन जो होता है किस चीज़ से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फर्टिलाइजेशन। जो फर्टिलाइजर्स होते हैं उनके प्रोडक्शन से रिलेटेड होता है ग्रे रिवोल्यूशन। ये आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहता है। ग्रीन रिवोल्यूशन जो होता है ये होता है एग्रीकल्चर से रिलेटेड और मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट से रिलेटेड होता है व्हाइट रिवोल्यूशन। ये एग्जाम्स में पहले पूछे जा चुके हैं। First five year plan was started in which year. तो पहला फाइव ईयर प्लान जो स्टार्ट करा गया था, जो लागू हुआ था, ये कब से हुआ था? तो ये क्वेश्चन एग्जाम में काफी बार पूछा जा चुका है, तीसरी या चौथी बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो हमारा आंसर हो जाएगा 1951 से 1956। 1951 से लेकर 1956 तक के लिए जो पहला फाइव ईयर प्लान था वो स्टार्ट करा गया था। अब दोस्तों ये जो रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो कि पहले एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं फिर दोबारा पूछे जा रहे हैं, उनके लिए हमने एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी है जिसमें जितनी भी एनालिसिस की वीडियो हमने प्रोवाइड कराई हैं वो सब प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। एक ही जगह आपको प्लेलिस्ट में सारी एनालिसिस की वीडियोस मिल जाएंगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who was the first secretary general of UNO. तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है इनके पहले सेक्रेटरी जनरल कौन थे? तो ये क्वेश्चन पूछा गया, तो हमारा आंसर हो जाएगा त्रिग्वी ली। त्रिग्वी ली जो थे ये पहले सेक्रेटरी जनरल थे यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के। तो एक ये क्वेश्चन पूछा गया ऑर्गेनाइजेशन से, जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनसे एग्जाम में जरूर क्वेश्चन बन रहे हैं, तो आप उस चीज पे जरूर ध्यान दें। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Third Anglo Mysore war was started in which year? तो तीसरा एंग्लो मैसूर वॉर जो हुआ था ये कौन सी डेट को स्टार्ट हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1790 टू 1792। तो 1790 से लेकर 1792 के बीच में हुआ था थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर। तो ये जो वॉर्स होते हैं, जो लड़ाई होती है, जो बैटल्स होती हैं, उनसे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो जितनी भी बैटल्स लड़ी गई हैं हिंदुस्तान में वो आपको पता होना चाहिए, जिसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो ऑलरेडी प्रोवाइड करा रखी है आपको, जिसमें आपको सारी जितनी भी बैटल्स हिंदुस्तान में लड़ी गई हैं सब मिल जाएंगे। तो वो इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम्स के लिए। अब अगर फर्स्ट एंग्लो मैसूर वॉर की बात करी जाए तो वो लड़ी गई थी 1767 से 1769 के बीच में। सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर लड़ी गई थी 1780 से लेकर 1784 के बीच में। और जो फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर लड़ी गई थी वो लड़ी गई थी 1798 से 1799 के बीच में। तो चारों इंपॉर्टेंट रहती हैं और चारों के ऊपर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बाकी की जो तीन रहेंगी ये आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी, इनको आप अच्छी तरीके से तैयार कर लें। ये किस किस के बीच में लड़ी गई थी वो भी आप जरूर देखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Panchayati Raj was first introduced from which state in 1959? तो पंचायती राज के ऊपर हम इस क्वेश्चन को काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं कि पंचायती राज सिस्टम जो था ये सबसे पहले जो लागू करा गया था ये कौन सी स्टेट में करा गया था। तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। तो राजस्थान जो स्टेट है इंडिया की, यहाँ पे सबसे पहले पंचायती राज सिस्टम को इंट्रोड्यूस करा गया था। अब अगर ईयर पूछा जाए तो आपको ईयर भी याद रखना है 1959 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following is a non volatile memory? तो एक ये क्वेश्चन पूछा गया था आज के एग्जाम में आपसे कि इनमें से कौन सी एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है। तो आपको पता है कि रैम जो होती है एक वोलेटाइल मेमोरी होती है और हार्ड डिस्क ड्राइव जो होती है ये भी एक वोलेटाइल मेमोरी होती है। तो ये दोनों तो वोलेटाइल मेमोरी हो गई, तो रोम जो होती है वो हो जाएगी नॉन वोलेटाइल मेमोरी। रोम जो होती है ये एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है। Which is the largest gland in human body? तो सबसे बड़ा जो ग्लैंड होता है ह्यूमन बॉडी में वो कौन सा होता है, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ा जो ऑर्गन होता है हमारी बॉडी में वो कौन सा होता है। तो आपका आंसर हो जाएगा लीवर। लीवर जो होता है सबसे बड़ा ग्लैंड होता है हमारी बॉडी का। तो ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन एग्जाम में काफी बार रिपीट होता रहता है। Which of the following is the second largest peak of Himalayan? तो हिमालयन रेंजेस जो है उनकी जो सेकंड सबसे बड़ी जो दूसरे नंबर की पीक है उसका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा K2। तो K2 जो है ये दूसरे नंबर की सबसे बड़ी पीक है हिमालयन रेंज की, जिसको कि गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है। तो कभी-कभी आपको ऑप्शन में गॉडविन ऑस्टिन मिल जाता है K2 की जगह, तो इसमें काफ़ी कंफ्यूजन हो जाता है, तो आपको दोनों नाम याद रखने इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Rabindranath Tagore was awarded the Nobel Prize for which book in 1913। तो सबसे पहले आपको ये बात याद रखनी है कि नोबेल प्राइज जो मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को वो कौन सी फील्ड में मिला था, तो वो मिला था लिटरेचर में। फिर आपको याद रखना है कौन से ईयर में मिला था, वो मिला था 1913 में। फिर आपको तीसरी चीज याद रखनी है कि कौन सी बुक के लिए मिला था, तो हमारा आंसर हो जाएगा गीतांजलि। गीतांजलि जो बुक है इसके लिए मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज लिटरेचर के लिए 1913 में। ये अलग अलग क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम्स के लिए। सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था जो कि हिंदुस्तानी थे। तो ये चार क्वेश्चन होते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं कि सबसे पहले भारतीय कौन थे जिनको नोबेल प्राइज मिला था, तो वो थे रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज कौन से साल में मिला था, तो वो मिला था 1913 में। रविंद्रनाथ टैगोर को कौन सी बुक के लिए मिला था, तो वो मिला था गीतांजलि के लिए। तो ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं जो कि आपको याद रखने हैं, एग्जाम्स में जरूर पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which of the following bank was converted to State Bank of India in 1955? तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, आपको पता होगा कि 1955 में कौन सा बैंक था जिसको कन्वर्ट कर कर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया नाम रख दिया गया था। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का पुराना नाम क्या था, तो हमारा आंसर हो जाएगा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है इसका नाम बदलकर कर दिया गया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो कि इंडिया का अभी प्रेजेंट टाइम में सबसे बड़ा कॉमर्शियल बैंक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which country will host the 2023 ICC cricket world cup? तो ये क्वेश्चन भी हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, आपको ज़रूर पता होगा कि 2023 में आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप जो होने वाला है ये कौन सी कंट्री होस्ट करेगी, तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडिया। 2023 में जो क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा ये होने जा रहा है भारत में। 2019 का कहाँ पे हुआ था, तो वो हुआ था इंग्लैंड एंड वेल्स में। इंग्लैंड एंड वेल्स में हुआ था 2019 का। किसने जीता था, तो इंग्लैंड के द्वारा ही जीता गया था। अब 2023 का होगा इंडिया में। Which country has won the Copa American football 2019 award? तो कोपा अमेरिकन फुटबॉल 2019 जो अवार्ड है ये किसके द्वारा जीता गया, तो हमारा आंसर हो जाएगा ब्राजील। तो ब्राजील नेशनल फुटबॉल टीम जो है इनके द्वारा जीता गया है कोपा अमेरिकन फुटबॉल 2019 का tournament. Which of the following converts assembly language into machine language? तो हमें ऑप्शन जो दिए गए थे उसमें से कौन सा होता है जो कि कन्वर्ट करता है असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में, तो हमारा उनमें ऑप्शन था असेंबलर। असेंबलर जो होता है इसका काम होता है असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का। World Bank was founded in which year? तो वर्ल्ड बैंक जो फाउंड करा गया था ये कौन से साल में किया गया था, तो हमारा आंसर हो जाएगा 1944। 1944 में फाउंड करा गया था वर्ल्ड बैंक को। अब ये आपको याद रखना है कि जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वर्ल्ड बैंक हो गया, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड हो गया, डब्ल्यू एच ओ हो गया, World Health Organization, World Trade Organization हो गया, डब्ल्यू एम ओ हो गया, आई ए ई ए हो गया, ये सब जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं ये कब फाउंड हुई थी, कौन सा कहाँ पे इनका हेडक्वार्टर लोकेटेड है और इनके करंट टाइम में हेड कौन है, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा आपके एग्जाम के लिए। हर एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, National Pollution Control Day is observed on. तो नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे जो होता है ये हर साल कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2 दिसंबर। हर साल 2 दिसंबर को ऑब्जर्व किया जाता है नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे को। तो डेज के ऊपर भी लगातार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो अभी जो करंट टाइम के डेज हैं वो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जैसे कि नवंबर हो गया, दिसंबर हो गया, सितंबर हो गया, इनसे रिलेटेड एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं डेज से, तो ये आपको याद रखना है। और जो बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट डेज होते हैं उनको भी आप जरूर याद रखें। तो नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे होता है 2 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who was the Viceroy of India when Ilbert Bill was introduced? तो इल्बर्ट बिल जब पास करा गया था उस टाइम पे इंडिया के वॉइसरॉय कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन जो थे ये उस टाइम में वॉइसरॉय थे इंडिया के जब इल्बर्ट बिल को पास करा गया था। तो हिंदुस्तान में जितने भी बिल पास करे गए हैं, जितने भी एक्ट लाए गए हैं, वो किस टाइम पे लाए गए, कौन से साल में लाए गए हैं, और उस टाइम पे इंडिया के हेड जो थे, जो वाइसरॉय होते हैं, जो प्रेसिडेंट होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं, ये सब जो होते हैं ये इस टाइम पे कौन थे, ये आपको ज़रूर याद रखना है। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which satellite was launched by ISRO in 2019? तो एक ये क्वेश्चन पूछा गया था इसरो के द्वारा 2019 में कौन सी सैटेलाइट लॉन्च करी गई थी। तो हमको इसके ऑप्शन नहीं मिल पाए, तो इसलिए हमने जितनी भी सैटेलाइट लॉन्च करी गई हैं इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा 2019 में, हम उनको इस क्वेश्चन में देख लेते हैं। जैसे कि माइक्रोसेट आर लॉन्च करा गया था इसरो के द्वारा, फिर जी सेट थर्टी वन लॉन्च करी गई थी, एमी सेट लॉन्च करी गई थी, रिसेट टू बी लॉन्च करा गया था 2019 में, चंद्रयान टू भी लॉन्च करा गया 2019 में, फिर कार्टोसेट थ्री भी लॉन्च करा गया और रीसेट टू बी आर वन. ये टोटल 7 सैटेलाइट्स थी जो कि लॉन्च करी गई हैं इसरो के द्वारा 2019 में। तो इनके ऊपर क्वेश्चन लगातार पूछे जा रहे हैं। 2019 की जो भी सैटेलाइट लॉन्च करी है हिंदुस्तान ने, इनके ऊपर क्वेश्चन बन रहे हैं, तो आप इनको अच्छी तरीके से याद कर लें, एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। तो दोस्तों ये हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और जितनी भी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट हो सकती हैं आपके एग्जाम के लिए, आप उनको ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या फिर उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।